मूवी स्टार्ट होती है 1919 में जहां पर हम एक सरकस को देखते हैं ये सरकस एक सिटी से दूसरी सिटी में शिफ्ट हो रहा था बहुती लंबा सफ़र तै करने के बाद जब ये नई सिटी में पहुंचता है तो यहां पर रुक कर कुछ दिनों तक सरकस प्ले होने वाला था साथ ही हम दो बहन भाईयों को देखते हैं जिनका नाम जो और मिली है पता चलता है कि इनके डैराज सरकस वापस आ रहे हैं जिसका नाम होल्ट था वो एक कैप्टन था आर्मी में पर एक वार में उसका हाथ बहुत जखमी हो गया था जिसके बाद उसने प्लान किया कि वो सरकस वापस जॉइन करेगा अब सरकस वापस आने पर हॉल्ट सब को थेंक्यू बोलता है कि उसकी गेर मुझूदगी में सब ने दोनों बच्चों का बहुत ख्याल रखा यहां पर वो सारे सरकस के फ्रेंड से मिलता है इनमें सरकस का ओनर मैक्स भी था वो दिखने में तो बहुत घुस्से वाला लगता था पर दिल का बहुत यह अच्छा था जब वो देखता है कि हॉल्ट वापस आ गया है तो वो बहुत खुश होता है जिसके बाद वो हॉल्ट को अपने आफिस में बुलाता है यहां हमें पता चलता है कि हॉल्ट की वाइफ पहले सरकस में ही काम किया करती थी पत एक फ्लू की वज़े से उसकी डेथ हो गई जिसके बाद सरकस की पॉपुलारिटी बहुत कम हो गई थी हॉल्ट यहां पर मैक्स से कहता है कि मुझे मेरे घोड़े वापस कर दो मैं एक बहुत अच्छा सा शो करूंगा पत मैक्स उसे बताता है कि मैंने तो घोड़े पेश दिये और उनकी जगा पे एलिफेंट्स ले लिये हैं मैक्स उसे बताता है कि खर्चे बहुत जादा हो गए थे और यही तरीका था खर्चे को कम करने का इसके बाद वो हॉल्ट से कहता है कि तुम्हारी न्यू जॉब इन हाथियों का भी दिहान रिखना है इसके बाद वो हॉल्ट को साथ लेके जाता है और एक एलिफेंट दिखाता है और बताता है कि इसका नाम जंबो है और इसका एक निया बेबी आने वाला है हौल थोड़ा अपसेट होता है और वापिस अपने टेंट में चला जाता है यहाँ पर उसकी थोड़ी सी बहस होती है अपनी बेटी से जहाँ पर वो अपनी बेटी से कह रहा था कि तुम्हें भी कोई टैलन सीखना चाहिए ताकि तुम भी सरकस में पार्टिसिपेट कर सको पर उसकी बेटी मेली उसे बताती है कि मेरा इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं मैं साइंटिस बना चाहती हूँ और इसको मैं पूरा करने के लिए बहुत मेहनत करूँगी सुबा होती है तो हॉल्ट अपने बच्चों के साथ जाता है अलेफिन देखने के लिए यहाँ पर बच्चे नोटिस करते है कि एक वर्कर जम्बो के साथ बहुत बत्तमीजी और रूर्ली बेहिव कर रहा है वो अपने टेंट से बाहर नहीं आना चाहती थी जब यह बेबी थोड़ा क्लीन होता है तो पता चलता है कि इसके कान बहुत ही जादा बड़े हैं यहाँ पर वो ही वर्कर आकर इसको तंग करने लगता है और इसका मजाग भी उड़ाता है जब जम्बो देखती है कि उसके बेबी को छेड़ा जा रहा है तो वो बहुत ही ज़ादा फ्यूरिस हो जाती है मैक्स भी बेबी को देकर कहता है कि ऐसा आजीब सा एलेफेंट हमारे सरकस का नाम खराब करेगा इसके बाद मैक्स हॉल्ट से कहता है कि यह सिचुएशन किसी भी तरीके से हैंडल कर लो दूसरी तरफ यहां पर हम देखते हैं कि कैसे दोनों बच्चे एलेफेंट का प्यार देकर बहुत खुश होते हैं और अलग से उस बेबी एलेफेंट को देखने भी जाते हैं उनको पता चलता है कि इसके कान बहुत बड़े हैं इसकी वज़े से यह देख नहीं पा रहा अब वो बेबी एलेफेंट देख सके तो यह लोग इसे समझाने की कोशिश करते हैं कि वो अपने इयर्स को ब्लो करे बट उसे तो यह नहीं आता था जिसके बाद यह दोनों फैदर्स को ब्लो करके उसे सिखाते हैं कि कैसे ब्लो करना है यहाँ पर जब बेबी एलेफेंट ब्लो करने की कोशिश कर रहा था तो एक फैदर उसकी नोज में चला जाता है जिसके बाद उसे बहुत ज़्यादा च्छींके आती है यहाँ पर छींकने के बाद वो अपने बड़े से इयर्स के साथ थोड़ा सा उड़ने लगता है यह चीज़ देकर दोनों बच्चे बहुत ज़्यादा हैरान होते हैं यह दोनों बच्चे फॉरन जाते हैं अपने डाद के पास ताके उन्हें बता सकें कि ये बेबी ऐलिफन तो और सकता है बट हॉल्ट को लगता है कि ये दोनों मजाग कर रही है जिसके बाद वो इन दोनों को मना करता है कि उस बेबी ऐलिफन से दूर रहना यहाँ पर मैक्स हॉल्ट के पास आता है और उसे एक नकली हाथ देता है ताके उसे फील ना हो के उसका हाथ नहीं है अब रात होती है और शो होने वाला था यहाँ पर हॉल्ट बड़े ऐलिफिन को भी लेकर आता है और उस बेबी ऐलिफिन को भी उस बेबी ऐलिफेंट के कानों को एक कपड़े के साथ छुपाया हुआ था हॉल्ट ने जब पबले कितने क्यूट से बेबी ऐलिफेंट को देखती है तो सब ही बहुत जादा खुश होते हैं यहाँ पर ही बेबी ऐलिफेंट भी देखता है एक लेडी को जिसके हैट के उपर फैदर लगा था उसे वोई ट्रिक याद आती है जो के दोनों बच्चों ने उसे सिखाई थी और वो अपनी ट्रंक से उसको अंदर सक करता है इसके बाद उसे जोड की छीनक आती है और वो ऐसे ही राज अपना खोल देता है अब इस ठीनक की वज़ा से बेबी ऐलेफेंट अपने बोर्ड के साथ जाकर टकराता है जहांपर उसका नाम लिखाता जो केरी अरेंज होकर बन जाता है इयर बेबी डंबो और उसका ये नाम बन जाता है सारी पबलिक अब इसके बाद उसे डंबो बलाने लगती है और उसका बहुत मजाग उड़ाती है इसके बाद सारे लोग इसमें पीनिट्स भैंकने लगते हैं बाकी अलेफेंट जब ये देखते हैं तो सबको बहुत घुसा आता है यहाँ पर डंबो की मौं भी पहुँच आती है क्यूंकि वो अपने बेबी को बचाना चाती थी होल्ट बहुत कोशिश करता है कि किसी तरीके से जंबो को रिलाक्स करें बट वो बहुत ज़ादा फ्यूरियस थी यहाँ पर फिर से एक वर्कर आता है उसे कंट्रोल करने के लिए और इसके बाद तो यहाँ पर जंबो बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं आ रही थी सारे लोग दर कर यहाँ से भागने लगे थी जंबो के घुसे की वज़ा से वहाँ का टेंट का एक पिलर उसी वर्कर पे गिर जाता है बाद में हम देखते हैं कि लोग बाकी सारे बच चुके हैं और बेबी और जंबो भी सेफ हैं इसके बाद हम देखते हैं कि इसी सब की वज़ा से जंबो को अलग बन कर दिया गया है और मैक्स उस ओनर को वापस कर देता है जिसे उसने जंबो को खरीदा था कि ये तो बहुती जादा फ्यूरियस आनिमल है अब मॉम के जाने के बाद डंबो बहुती अकेला हो गया था जब रात होती है तो दोनों बच्चे जाते हैं डंबो से मिलने के लिए और उसे समझाते हैं कि हम समझ सकते हैं कि मॉम ना हो तो कैसा फील होता है और ये दोनों समझ जाते हैं कि इसकी weakness एक फैदर है यहाँ पर दोनों बच्चे प्लान करते हैं कि उन्हें किसी भी तरीके से शो में पैसे जोडने होंगे ताकि इसकी मॉम को दुबारा वापिस लाया जा सके अब शो स्टार्ट होता है तो मैक्स डंबो से कहता है कि वो एक क्लाउन सा बने जहाँ पर फायर फाइटर की तरहां वो बाकी सारी आग को बचाएगा यहाँ पर छोटी छोटी सी आग लगी वी थी और जब भी डंबो उस पर पानी फैंकता था पीछे से एक वरकर उस आग को बुझा देता था यह एक ट्रिक थी और लोग उसे देकर बहुत ही जादा इंज्वाई कर रहे थे यहाँ पर हम देखते हैं कि एक क्लाउन गलती से आग को तेज कर देता है और डंबो उपर ही भस जाता है अब मिली जब यह देखती है तो समझ आती है कि उसे डंबो की हेल्फ करनी होगी वो उपर जाती है उसे एक फैदर देने के लिए ताके वो उर गे नीचे आ सके आसपास थोड़ी आग जादा ही हो गई थी यहाँ पर मिली भी लेडर से नीचे गिरती है और नीचे पड़े पानी में गिर जाती है उपर जो फ्लैटफॉर्म था उस पे डंबो का वेड भी जादा टिक नहीं पाता जिसके बाद वो फ्लैटफॉर्म भी गिरता है और डंबो भी नीचे आने लगता है यहाँ तक कि मैक्स का सरकस बहुत ही फेमस हो जाता है दूर दूर से लोग आते हैं सिर्फ डंबो को देखने के लिए यह नीचे इतने जल्दी ट्रैवल करती है कि ड्रीम लैंड के ओनर तक पहुंच जाती है ड्रीम लैंड एक बहुत ही बड़ा सरकस था इसके बाद यहाँ का ओनर फॉरन मैक्स से मिलने के लिए आता है और मैक्स यह बाद समझाता है कि इसका परपस सिर्फ इतना है कि यह डंबो को खरीद ले इसके बाद मैक्स उसे क्लिरली बताता है कि वो किसी भी हाल में डंबो उसे नहीं देगा इसके बाद मैक्स उस ओनर को मिलवाता है डंबो से जब वो डंबो को देखता है तो मैक्स को बताता है कि तुम इसे यहाँ पर फुली यूज नहीं कर रहे तो अगर तुम ड्रीम लैंड में पार्टनर्शिप कर लो तो तुम्हें बहुत फाइदा होगा मैक्स जब यह सुनता है तो वो समझ आता है कि यह ओफर अच्छी होगी क्यूंकि वो ओनर कह रहा था कि यहाँ के सारे वर्कर्स को वो घर भी लेकर देगा और ड्रीम लैंड इन सब की लग ही बदल देगा इसके बाद मैक्स मान जाता है और यह सारी चीज़ें पैक करके यह लोग ड्रीम लैंड पहुंच जाते हैं वहाँ जाकर देखते हैं कि यह तो बहुत ही बड़ा सा सरकस है यहाँ पर तो बहुत सारी चीज़ें थी यहाँ पर डंबो को एक अलग जगा पर रखा जाता है जिसके बाद होल्ट की फैमली को एक बहुती बड़ा घर दिया जाता है जोके एक फाइव स्टार होटेल से कम नहीं था इसके बाद यहाँ का ओनर होल्ट को एक बहुती डिफरेंसी जगा भी देता है जहाँ पर वो अपने सारे एक्ट कर सकता है बट इससे पहले उसे डंबो से वोई ट्रिक करवानी होगी उरने वाली होल्ट इस बात के लिए मान जाता है बट यहाँ का ओनर उसे कहता है कि इस ट्रिक के उपर डंबो को अपनी एक आर्टिस को भी पिठाना होगा और इसके लिए इसकी ट्रेनिंग स्टार्ट कर दी जाए अब होल्ट अपने बच्चों के साथ रेडी हो जाता है और डंबो की ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है बहुत ही जादा मुश्किलों के बाद डंबो उस आर्टिस्ट के साथ बहुत comfortable हो जाता है और इसके बाद वो उस आर्टिस्ट के साथ ही हुरने लगता है जब यहां का ओनर यह सब देखता है तो वो समझ आता है कि अब बहुत सारे पैसे आने वाले हैं अब बहुत सारे दिन गुजर जाते हैं और grand opening का दे आ ही जाता है जहां पर बहुत सारे लोग जमा हुए वे थे सिर्फ डंबो को देखने के लिए dreamland का ओनर यहां max को एक bank manager से भी मिलवाता है जो के इस show के बाद decide करेगा कि उसने dreamland में invest करना है के नहीं अब यहां पर show में एक grand opening होती है जिसके बाद बहुत सारे place भी होते हैं यहां पर हम देखते हैं कि एक platform के थू डंबो को एक height पर पहुंचा दिया गया है और वो artist भी अपने ही style में वहां तक पहुंच जाती है अब इस सब के बीच में hold देखता है कि यहां पर तो safety nets ही नहीं लगे यह सब तो यहां के owner का plan था क्यूंकि वो इस सब को बहुत dangerous show करना जाता था show start होता है और हम देखते हैं कि डंबो को एक feather देती है वो artist पट वो feather डंबो से slip होकर नीचे गिर जाता है जिसके बाद डंबो जुकता है उसको पकड़ने के लिए और इसी सब के बीच में वो artist डंबो के उपर से slip होकर नीचे गिर जाती है यहां पर hold ने एक rope रखी थी और वो किसी तरीके से उस rope की मदद से बच जाती है अब डंबो उस platform पे अकेला था और वो slip हो रहा था यहां पर डंबो डर कर आवाजी देने लगता है हम देखते हैं कि जंबो जो कि इसी एरिया में बन थी वो अपने बीबी की आवाज सुन लेती है यहां पर डंबो भी डंबो को ओवाज देती है जो कि डंबो सुन लेता है जिसके बाद अपने पास पड़े हुए फैदर को वो यूस करता है और उरने लगता है लोगों को लगता है कि शायद छो स्टार्ट हो गया है पर बजाए इसके के डंबो वहीं पर रहता वो बाहर निकल जाता है क्योंकि वो तो अपनी मॉम के पास जाना जाता था इतनी देर में यहां ड्रीम लैंड का ओनर आता है और डंबो को वापस ले जाता है यहां पर हम देखते हैं कि दोनों बच्चे समझ आते हैं कि यह एलेफिंट कोई और नहीं बलके डंबो की मॉम है ट्रीम लैंड का ओनर बताता है मैक्स को कि कैसे उस बैंक मैनेजर ने इन्वेस्ट करने से मना कर दिया है दूसी तरफ हम देखते हैं कि होल्ट ओनर के पार चाता है और उसे बताता है कि डंबो को अपनी मॉम से मिलवा देना चाहिए पर यह ओनर इस बात को नहीं मानता जिसके बाद वो अपने वर्गर्स को बताता है कि जाकर जंबो को मार दे इसके बाद दोनों बच्चे और होल्ट उसे समझाने की बहुत कोशिश करते हैं पर वो इन दोनों से जूट बोलता है और बताता है कि जंबो तो सिर्फ कुछ दिनों के लिए कहीं जा रही है ये बात मैक्स तक भी पहुन जाती है जिसके बाद वो यहां के ओनर को समझाने के लिए उसके ओफिस में जाता है ओफिस में जाकर मैक्स को पता चलता है कि यहां के ओनर ने उसके बाकी सारे वर्कर्स को तो जॉब से निकाल दिया है जिसके बाद वो मैक्स को कहता है कि ये और वो प्लान करता है बाकि सारे लोगों के साथ मिल कर कि किसी भी तरीके से डंबो की मॉम को तो हम बचा लेंगे और ऐसा लगता है कि शायद डंबो को भी ये सारे बात समझा रही थी नेक्स डे यहाँ पर एक और शो था जिसको देखने के लिए दुबारा से वो बैंक मैनेजर भी आया हुआ था यहाँ पर हम समझ आते हैं कि कोई प्लान जरूर चलेगा यहाँ पर एक वरकर एक ट्रक लेकर आता है जिसमें डंबो को बिठा कर वो एक्जिबिट में लेकर जाएगा यहाँ पर हम एक और आटिस्ट को देखते हैं जोके मिसर ट्लान इस थी वो यहां के guards को बेवकूब बनाती है जिसके बाद बाकी सारे लोग उस exhibition के अंदर चले जाते हैं ये सारे लोग वहां की lights off कर देते हैं और ट्रक में चर जाते हैं जिसके बाद ये बाकी सारे लोगों को बेवकूब बनाकर उस truck को वहां से बाहर ले जाते हैं इसके बाद हम देखते हैं कि नील दुबारा से उस आर्टिस्ट को सारा प्लैन समझाता है जिसके बाद वो डंबो के साथ रेडी हो जाती है प्लैटफॉर्म पे दूसी तरफ हम देखते हैं कि अब यहां के ओनर को भी यह सारी नीूस मिल गई है और वो कहता है कि हर जगा के गेट्स बंद कर दिये जाएं ताके वो ट्रक करी बाहर ना निकले इसके बाद हम देखते हैं कि होल्ट एक टेंट के उपर चड़ गया है जिस टेंट के अंदर ड कंट्रोल टावर तक पहुंचते हैं और बाकी सारे गेट्स को उपन करते हैं ताके जिस ट्रक के अंदर डंबो की मॉम है वो बाहर निकल सके तंबो यहाँ पर एक लिवर खीचता है जिससे बाकी सारी लाइट्स यहाँ सरकस की चली जाती है अब इसको चेक करने के लिए यहाँ का ओनर खुद ही उस कंट्रोल तावर पे जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि डंबो तो उस आर्टिस के साथ उड़ गया है यह ओनर यहाँ पर आकर हर तरह के लिवर को खीचने लगता है क्योंकि उससे समझ नहीं आ रही थी कि क्या करना है और इसी सब की वज़ा से यहाँ पर बहुत जाता आग लग जाती है होल्ट अपने एक होर्स पर बैठता है और अपने बच्चों को ढूनने लगता है वो देखता है कि वो कहीं भी नहीं मिल रहे और इसके बाद उसकी नजर परती है एक वर्कर पे जो के उनके बच्चों के पीछे भाग रहा था अब होल्ट उस वर्कर को भगा देता है अपने होर्स की थ्रू इसके बाद हम देखते हैं कि नील और उसके दोनों बच्चे यहीं पर भश चुके हैं आग में दूसरी तरफ हम देखते हैं कि आर्टिस डंबो को लेकर उस शिप तक पहुंच गई है जिसमें उसकी मॉम जंबो थी पर यहां पर इनको ख्याल आता है हौल्ट और उसकी फैमली का जिसके बाद डंबो उड़ते उड़ते वहां पर पहुंच आता है उनके पास डंबो अपनी ट्रंक में बहुत सारा पानी भरता है और उनके पास जाता है ताकि उनको सेफली बाहर आ सके अब ये सब लोग तो सेफली बाहर आ चुके थे हम देखते हैं कि यहां के उनर का ड्रीम लैंड तो पूरा तबाह हो चुका है और वो जो बैंक मैनेजर था उसने मैक्स के साथ डील कर ली थी दूसरी तरफ हम देखते हैं कि डंबो अपनी मॉम के शिप तक पहुँच चुका है जिसके बाद ये दूनों जाने लगे थे इंडिया यहां पर होल्ट और उसकी फैमली भी पहुँच आती है और वो सब लोग मिलकर इसको गुदबाई कहती है इसके बाद एंड में हम देखते हैं कि मैक्स ने एक बहुत बड़ ऐसा सरकिस खोलिया है जहां पर वो अब अनिमल्स को यूज नहीं करता यहां पर हर कोई अपना काम बहुत अच्छे से कर रहा है मिली ने भी अपना ड्रीम पूरा कर लिया जहां पर वो अपने इन्वेंशन्स लोगों को दिखाती है हौल्ट भी उस आर्टिस के साथ मिलकर बहुत सारे ट्रिक्स करता है इसके बाद हम इंडिया का एक सीन देखते हैं जहां पर डंबो अपनी मॉम के साथ बाकी बहुत सारे एलफेंस के साथ इंडिया कर रहा है एंड सीन में वो उरता है और ऐसे ही मुवी एंड हो जाती है